हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy Studios escape velocity पे। दोस्तों आज आपका लेक्चर नंबर लास्ट किसका, P Block का। थ्योरी के अंदर P Block का एक अपना जो लेक्चर बाकी था Carbon Family वाला, वो आज अपन डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों, हम साथ के साथ एक अपना जो टॉपिक बच रहा है कॉम्प्लेक्स का कलर, वो भी जल्दी ही अपन डिस्कस करने वाले हैं, चिंता ना करें। और जैसा कि आप सबको याद है, क्वेश्चंस आपको डेली मिलना चालू हो गए हैं, तो अपन डेली क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टीम escape velocity के बारे में जैसा कि आप सब जानते हैं, आज अपना टॉपिक Carbon Family, और मेरे बारे में लगभग सभी बच्चे आप लोग जानते हैं, जो नहीं जानते हैं, जो लोग नए जुड़े हैं वो मुझे सर्च कर लें PMS sir के नाम से, ठीक है, तो मैं मिल जाऊंगा। और अनअकैडमी पर मैं क्लासेस लेता हूँ, अनअकैडमी प्लस पे, और जल्दी अनअकैडमी नीट पे भी दोस्तों मैं एक शानदार कोर्स लेके आने वाला हूँ, ठीक है ना। और वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, पूरा का पूरा केमिस्ट्री अपन बढ़िया तरीके से तैयार करने वाले हैं, ठीक है ना। तो आप सर्च कर सकते हैं मुझे PMS sir के नाम से। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का अपना topic carbon family. Carbon family, carbon family में दोस्तों सबसे पहले हम पढ़ते हैं, ठीक है ना, एलिमेंट्स के बारे में। कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड। टिन और लेड अपनी क्या है बेटा, मेटल्स हैं। जर्मेनियम क्या है, मेटलोइड है, ठीक है। और कार्बन, सिलिकॉन नॉन मेटल है। सबसे पहले तो ये कंफ्यूजन दूर कर लें, ठीक है ना। ये सिलिकॉन नॉन मेटल है, स्ट्रिक्टली ग्रुप के अंदर लिखा हुआ है, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं, carbon, silicon, germanium, tin, lead के बाद में दोस्तों, carbon, silicon, germanium, tin, lead के बाद में जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इनका general electronic configuration N F 1 14, N-1 D 10, NS2 NP2 होता है, ठीक है ना। Inert gas NS2 NP2 नहीं लिखेंगे, ये भी साथ में लिखना पड़ेगा क्योंकि नीचे की तरफ जाते हैं तो D and F के इलेक्ट्रॉन इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, समझ गए। फिर उसके बाद में सबसे पहले पॉइंट आता है फिजिकल प्रॉपर्टीज में साइज का। साइज जो है वो कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड की बात करें, एटॉमिक साइज दोस्तों किसकी बात कर रहे हैं, एटॉमिक साइज या एटॉमिक रेडियस बोल सकते हैं। तो लेड की सबसे ज्यादा होगी, रीजन ऊपर से नीचे जा रहे हैं, नंबर ऑफ शेल बढ़ रहा है और नंबर ऑफ शेल बढ़ने की वजह से एटॉमिक रेडियस बढ़ती है। क्लियर इतनी बात क्लियर, ठीक। नेक्स्ट उसके बाद में अपन चलते हैं आयनाइजेशन एनर्जी के ऊपर। आयनाइजेशन एनर्जी, आयनाइजेशन एनर्जी की अगर मैं बात करूं तो कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड में लेड की ज्यादा होती है, बाकी का ऑर्डर ये होता है। ये तो नॉर्मल ऑर्डर हो गया, साइज बढ़ता है, आयनाइजेशन एनर्जी कम होती है। पर यहां पे आप सब जानते हैं कौन से 4f electrons का पुअर शील्डिंग का इफेक्ट आता है। 4f electrons की वजह से Z effective तेजी से बढ़ जाता है और आयनाइजेशन एनर्जी भी बढ़ जाती है। क्लियर इतनी बात क्लियर? नेक्स्ट, आयनाइजेशन एनर्जी के बाद में बात आती है दोस्तों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की अगर अपन बात करें तो कार्बन की सबसे ज्यादा है, फिर सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन की ऑलमोस्ट सेम है, लेड की थोड़ी सी ज्यादा है। यहां तो रीजन आपको साफ दिख रहा है 4f electrons, और यहां पे दोस्तों रीजन क्या आ जाएगा, डी इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि डी इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते हैं तो थोड़ा बहुत इफेक्ट तो आएगा। और ये मैंने आपको शुरुआत में भी पढ़ाया था कि शुरू शुरू में ज्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है, जैसे बोरोन फैमिली में तो एल्यूमिनियम से थैलियम तक बढ़ने ही लग गई थी, पर अब अपन बोरोन से कार्बन आ गए तो D Block से थोड़ा सा दूर आ गए तो थोड़ा सा इफेक्ट कम हो जाएगा। समझ में आ गई बात? नाइट्रोजन पे जाते हैं तो बिल्कुल ही इफेक्ट खत्म हो जाता है। तो ये मैंने आपको पीरियोडिक टेबल में शुरुआत में ही समझा दिया था कि जैसे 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 क्या होता है, नंबर ऑफ शेल है ना, जैसे जैसे हम D Block से दूर जाते हैं डी एंड एफ इलेक्ट्रॉन्स का इफेक्ट कम होता चला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद में बात आती है मेल्टिंग पॉइंट की दोस्तों। Melting point carbon, silicon, germanium, ये है नेटवर्क सॉलिड। कौन से सॉलिड है बेटा? Network solid. और नेटवर्क सॉलिड में है ना साइज देखेंगे किसका छोटा है, कार्बन का साइज छोटा है, कार्बन का साइज छोटा है तो carbon carbon बॉन्ड एनर्जी ज्यादा होगी, इस वजह से नेटवर्क सॉलिड। क्लियर। अब बात करें टिन, तो टिन का जो है, टिन का भी कम हो जाएगा नेटवर्क सॉलिड होने की वजह से, पर टिन और लेड में लेड का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है क्योंकि लेड और लेड के बीच में जो है वो अट्रैक्शन ज्यादा हो जाता है। इतनी बात क्लियर? किसकी वजह से? डी इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। तो फाइनल ऑर्डर क्या हो जाता है? कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, और इधर आ जाएगा लेड और फिर आ जाएगा टिन। ऐसे सेम आयनाइजेशन एनर्जी के अंदर भी इलेक्ट्रोनेगेटिव ने कार्बन, लेड, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन, यही आएगा। यहां पे final order carbon, silicon, germanium, tin, tin नहीं लेड, एंड then क्या आ जाएगा, टिन आ जाएगा। ये इनके फाइनल ऑर्डर हो गए। समझ में आ गया सबको? क्लियर दोस्तों एकदम? चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। नेटवर्क सॉलिड के बाद में, नेटवर्क सॉलिड के बाद में अपने पास में बात आती है कैटेनेशन टेंडेंसी। Catenation tendency, ठीक है ना। कैटेनेशन टेंडेंसी किसकी? carbon की सबसे ज्यादा, फिर उससे कम सिलिकॉन, उससे कम germanium, germanium tin almost same, और लेड कोई भी नहीं शो करता क्योंकि मेटेलिक प्रॉपर्टी होने की वजह से, मेटेलिक प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा होने की वजह से लेड कैटेनेशन शो नहीं करता। ये सब कैटेनेशन शो करते हैं, टिन भी कैटेनेशन शो करता है। कैटेनेशन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके? सिंगल बॉन्ड एनर्जी के। जिसकी बॉन्ड एनर्जी ज्यादा होती है, जिसके सिंगल बॉन्ड की एनर्जी ज़्यादा होती है, उसकी कैटेनेशन टेंडेंसी ज़्यादा होती है। समझ में आ गई बात? Catenation tendency directly proportional to single bond energy, catenation tendency directly proportional to single bond energy. इतनी बात क्लियर। नेक्स्ट, उसके बाद में next melting point, catenation tendency, ठीक। अब चलते हैं डिफरेंट या एनोमलस बिहेवियर ऑफ carbon. क्या चक्कर है anomalous behaviour? Due to small size, high electronegativity, high catenation tendency, और एक जो अपन सब में लिखा था अपन ने वो क्या था? High absence of d orbitals, absence of d orbitals. इतनी बात clear. Different behaviour of carbon due to small size, high electronegativity, high catenation tendency and absence of d orbital, and absence of d orbital, and absence of d orbital. Due to small size, high electronegativity, high catenation tendency, absence of d orbital, carbon shows anomalous या different behaviour among group 14 elements. Clear इतनी बात? कोई डाउट किसी को? नेक्स्ट, उसके बाद में बात आती है दोस्तों स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, है ना। स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, तो इनकी जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है? +2 and +4। Stability of +4 decreases as we move top to bottom. जब हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो स्टेबिलिटी क्या होने लगती है? कम होने लगती है। Stability of +4 decreases as we move top to bottom. Reason क्या है दोस्तों? Inert pair effect. क्या होता है? ऊपर से नीचे जाते हैं, D and F के इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं और D and F के इलेक्ट्रॉन बढ़ने की वजह से पुअर शील्डिंग बढ़ती है, पुअर शील्डिंग बढ़ने की वजह से Z effective बढ़ता है और Z effective बढ़ने की वजह से इनके S के इलेक्ट्रॉन के पार्टिसिपेशन की टेंडेंसी कम हो जाती है। इसी को हम क्या बोलते हैं? Inert pair effect. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ढंग से कि +2 एंड +4, +2 एंड +4। तो +4 की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो जर्मेनियम +4, टिन +4 और लेड +4 में स्टेबिलिटी किसकी सबसे ज्यादा है बेटा? जर्मेनियम +4 की। क्लियर। फिर stability of +2 increases as we move top to bottom, है ना। +4 की कम होती है तो +2 की बढ़ती है as we move top to bottom। समझ में आ गई बात? तो स्टेबिलिटी, हाँ भाई, जर्मेनियम +2, टिन +2, लेड +2 में किसकी ज्यादा होगी जल्दी बताओ? जर्मेनियम +2, टिन +2, लेड +2 में लेड +2 की ज्यादा होगी, मतलब हायर की स्टेबिलिटी कम होती है, लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है। क्लियर। अब इसमें मेन और important point, stability of inert pair effect 6th period में लगता है, उस वजह से Pb2+ की स्टेबिलिटी Pb+4 से ज्यादा होती है और Sn+2 की स्टेबिलिटी कम होती है Sn+4 से। तो ये Sn+2 जाना चाहता है +4 में और +4 आना चाहता है +2 में, तो ये होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और ये होता है रिड्यूसिंग एजेंट। समझ में आ गई बात? ये बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बच्चे गलती कर जाते हैं। ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, ये अभी पढ़ेंगे अपन, application of inert pair effect पढ़ेंगे अभी अपन, ठीक है ना, परेशान ना होए। फिर देखें, अब बात आती है रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन। सभी एलिमेंट ऑक्सीजन से रिएक्शन करते हैं, मोनोऑक्साइड और डाइऑक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एलिमेंट ई ऑक्सीजन से रिएक्शन करके MO and MO2 type oxide बनाते हैं। गर्म करना पड़ता है थोड़ा बहुत तो बिल्कुल, ठीक है ना। अब समझें, carbon, carbon monoxide, carbon dioxide, silicon oxide, silicon dioxide, germanium monoxide, germanium dioxide, tin +2 वाला ऑक्साइड, +4 वाला ऑक्साइड, लेड +2 वाला एंड +4 वाला, ये चारों तो बेटा होते हैं एम्फोटेरिक, ठीक है ना। ये होते हैं एसिडिक, ये अनस्टेबल होता है, exist at very high temperature. जब SiO2 को भयंकर गर्म कर देते हैं तब जाके SiO बनता है, नॉर्मल कंडीशन में SiO नहीं मिलता है, हाईली अनस्टेबल। समझ में आ गई बात? हाई टेम्परेचर पर मिलता है, बहुत हाई टेम्परेचर पर। carbon मोनोऑक्साइड ये होता है न्यूट्रल, समझ में आई बात, क्लियर? देखो carbon की जब ऑक्सीजन से रिएक्शन करते हैं, Limited ऑक्सीजन से, तो CO बनता है, एक्सेस से करते हैं तो CO2 बनता है। समझ में आ गई बात? पर गर्म करना पड़ता है दोनों ही केस में, क्लियर है? नेक्स्ट, उसके बाद में लेड की बात करें तो PbO red colour का होता है, गर्म करने पे PbO yellow colour का मिलता है। कौन सा? येलो कलर का। इसको बोलते हैं मैसीकॉट, और ये होता है लिथार्ज। कई लोग गलत पढ़ाते हैं, PbO normally मिलता है, गर्म करने पे येलो में कन्वर्ट होता है, ठंडा करने पे वापस लेड बन जाता है, PbO litharge, ठीक है। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में गर्म करते हैं तो Pb3O4 बनता है, ठीक है ना। ये होता है red brown, red orange colour का। कौन से कलर का? रेड ऑरेंज कलर का। एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू, तो जो वो सिंदूर होता है वो यही होता है Pb3O4। समझ में आ गई बात? फिर उसके बाद में और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में गर्म करते हैं, गर्म ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करना, नॉर्मली गर्म किया तो डिकम्पोज होके सब PbO दे देंगे, ध्यान रखना इस चीज का। Pb2O3 ये बनता है कौन सा? रेड ब्राउन कलर का, ठीक है। और फिर और गर्म किया ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो PbO2 black brown colour का। समझ में आ गई बात, क्लियर है? इन ये दोनों मिक्स ऑक्साइड है बेटा। कौन से ऑक्साइड है? मिक्स्ड ऑक्साइड है। मिक्स्ड ऑक्साइड PbO2 PbO dot Pb2O3 होता है, और ये PbO dot Pb2O3 होता है, PbO2 होता है सॉरी, ठीक है। तो PbO2 सब में नजर आ रहा है ना, PbO2, तो ये सब के सब क्या है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि ये +4 वाला है। कौन सा वाला है? +4 वाला है। समझ में आ गया सबको, क्लियर? नेक्स्ट, उसके बाद में रिएक्टिविटी टुवर्ड्स H2O, water के, है ना। देखें यहां पे वाटर के रिएक्शन की बात कर रहे हैं, carbon सिलिकॉन जर्मेनियम तीनों के तीनों नेटवर्क सॉलिड है। नेटवर्क सॉलिड होने की वजह से ये वाटर के साथ कोई रिएक्शन नहीं करते हैं, है ना। नॉन मेटल या मेटलॉइड में नॉन मेटेलिक नेचर ज़्यादा है, नेटवर्क सॉलिड है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से, समझ गए बात को, क्लियर। नेक्स्ट, उसके बाद में टिन जो है वो स्टीम के साथ में रिएक्शन करता है और बनता है SnO2 ठीक है ना, और साथ में हाइड्रोजन गैस SnO2 और साथ में हाइड्रोजन गैस गर्म करने पे रिएक्शन होती है। नॉर्मली रिएक्शन नहीं होती है क्योंकि रिएक्टिविटी सीरीज में अच्छा खासा नीचे आ चुका होता है पर हाइड्रोजन से ऊपर होता है, ठीक है ना। तो रिएक्शन को इनिशिएट करने के लिए रिक्वायर्ड एनर्जी ज़्यादा होती है। लेड जो है वो सारी रिएक्शन कॉपर की तरह शो करता है, ये वाटर से या स्टीम से कोई रिएक्शन नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि सरफेस पे है ना प्रोटेक्टिव लेयर, ओहो कोई बात नहीं, वापस लिख देंगे रिएक्टिविटी टुवर्ड्स वाटर। क्या बोला था मैंने? Carbon सिलिकॉन जर्मेनियम वाटर से कोई रिएक्शन नहीं करते हैं क्योंकि ये नेटवर्क सॉलिड है, ठीक है ना। फिर उसके बाद में किसकी बात कर रहे हैं? Carbon सिलिकॉन जर्मेनियम वाटर से कोई रिएक्शन नहीं करते हैं, है ना। टिन जो है मैंने बोला था स्टीम के साथ रिएक्शन करेगा और SnO2 और साथ में हाइड्रोजन गैस बना देगा। लेड जो है वो वाटर से कोई रिएक्शन नहीं करता due to as like aluminium and beryllium, as like aluminium and beryllium, due to formation of protective layer of oxide, due to formation of protective layer of oxide। समझ में आ गई बात? क्लियर है? क्लियर है? चलिए देखें, रिएक्टिविटी टुवर्ड्स वाटर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आता है बेटा reactivity towards air, sorry halogens. Halogens के साथ में रिएक्टिविटी की बात करें तो all elements directly react with halogen form EX2 and EX4 type compound। समझ में आई बात? सभी के सभी, ठीक है ना, डायरेक्टली रिएक्ट करते हैं एक्सेप्ट carbon, क्योंकि carbon को रिएक्शन इनिशिएट कराने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो बनने से कंपनसेट नहीं होती है। तो carbon जो है वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के थ्रू जो है वो हेलाइड बनाते हैं। समझ में आ गई बात? Carbon डायरेक्टली रिएक्शन नहीं करते हैं क्योंकि carbon की रिएक्टिविटी बहुत मतलब लो है, तो रिएक्शन को इनिशिएट करने के लिए रिक्वायर्ड एनर्जी ज़्यादा होती है, इसलिए डायरेक्टली डायरेक्टली नहीं बनाते। समझ में आ गई बात? क्लियर? क्लियर। ऐसा नहीं है carbon नहीं बनाता है, बनाता है, पर डायरेक्ट रिएक्शन की बात लिखी है मैंने, डायरेक्ट रिएक्शन। समझ में आ गई बात? फिर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है उसके अंदर, ध्यान रहे, ये पूछा जा सकता है और पूछा गया भी है। Except SnF4 and PbF4, all other tetrahalides are covalent। ये दोनों ही आयनिक है, बाकी सब कोवेलेंट है। फिर अभी अपन ने स्टेबिलिटी पूछा तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर यहां पे भी आ सकता है। कैसे कि GeX2, SnX2 and PbX2, stability +2 है ना बेटा, तो +2 की स्टेबिलिटी तो ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ेगी, और GeX4, SnX4 and PbX4 stability का ऑर्डर ये आ जाएगा। क्लियर, समझ में आ गई बात? फिर इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या आता है, PbF4, PbCl4, PbBr4 exist, but PbI4 does not exist। क्यों? रेडॉक्स हो जाती है। Pb+4 is strong oxidizing agent, I minus is a reducing agent which converts into PbI2 plus I2। समझ में आ गई बात? तो वो PbI4 exist नहीं करता है। क्लियर? फिर अपन चलते हैं इसमें SnCl2 act as reducing agent, जबरदस्त रिड्यूसिंग एजेंट होता है ये। कैसे बनता है? Sn की रिएक्शन Limited क्लोरीन में करा दो तो SnCl2 बनता है। क्लोरीन गैस डालना है, एक्वस यूज नहीं करना है, ध्यान रहे, नहीं तो हाइड्रेटेड बन जाएगा। क्लियर है? और एक्सेस क्लोरीन यूज करेंगे, वही आयरन जैसा कैसे बेटा, SnCl4 बन जाएगा। क्लियर? अब SnCl2 की जो ग्लास बोतल होती है, ग्लास बोतल ऑफ SnCl2, उसके अंदर क्या डाल के रखते हैं? टिन का टुकड़ा, अ पीस ऑफ टिन। ये क्या है? टिन, समझ गए? और इसमें भरा हुआ है क्या? SnCl2। A piece of tin is kept in glass bottle of SnCl2 2, है ना। A piece of tin is kept in glass bottle of SnCl2. A piece of tin is kept in glass bottle of SnCl2 to prevent it from aerial oxidation, मतलब हवा से ऑक्सीडाइज ना हो SnCl2, अपन ने पढ़ा है रिड्यूसिंग एजेंट है। O2 से रिएक्शन करके क्या बना लेगा, जल्दी बताओ। O2 से रिएक्शन करके बना लेगा SnCl4, है ना, डॉट SnO2, ठीक है, ऑक्सीडाइज हो जाएगा। टिन +2 हवा से ही ऑक्सीडाइज होके +4 में चला जाएगा। तो टिन का टुकड़ा क्या करेगा, SnCl4 dot SnO2 tin के टुकड़े के साथ रिएक्शन करेगा और वापस से SnCl2 dot SnO बना लेगा। तो जब कभी ऑक्सीजन आएगी, कम प्रपोर्शनेशन हो गया ये, है ना, जब कभी ऑक्सीजन अगर आ गई तो जो टिन का टुकड़ा है वो ऑक्सीडाइज जो हुआ था उसको वापस क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा। समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से SnCl2 को अपन SnCl4 dot SnO2 में कन्वर्ट होने से बचा लेते हैं। तो टिन का टुकड़ा रखा जाता है ग्लास बोतल ऑफ SnCl2 के अंदर। क्लियर। नेक्स्ट, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, समझना। फिर है SnCl2 reducing agent है, तो वो जाएगा किसमें, SnCl4 में, ठीक है। SnCl2 reducing agent है, वो जाएगा SnCl4 में, किसकी प्रेजेंस में, KMnO4 oxidising agent, acidic medium जाएगा Mn2+ में। अब तो पढ़ चुके हो यार। K2Cr2O7 oxidising agent जाएगा किसमें, Cr3+ में। NCERT उठा के देखना, मैंने मैक्सिमम Carbon Family पढ़ा रखी है, इसीलिए छोड़ रखी थी एंड में कि यार लास्ट में पढ़ लेंगे, कोई जल्दी वाली बात नहीं है, ठीक है। फिर देखो Fe3+ जाएगा किसके अंदर, Fe2+ में, H2O2, H2O, HNO3, HNO2, NO, low reactive metal सारी है ना रिड्यूस हो जाती है, जैसे bismuth +3, bismuth, Ag plus Ag, समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। Hg2Cl2 Hg, है ना, HgCl2 Hg, और एक इंपॉर्टेंट Au +3 Au, इसको कोलाइडल गोल्ड बोलते हैं, ठीक है ना। Purple of Cassius, purple of Cassius toning में यूज किया जाता है, used in toning of in photography, है ना, फोटोग्राफी में यूज किया जाता है। ये सब जो है ब्लैक पीपीटी होते हैं, ठीक है बेटा। तो ये हो गया SnCl2 complete हो गया, ठीक, क्लियर, क्लियर एकदम। नेक्स्ट, अब समझो बात को, अब बात आती है इसमें CO CO2 HCOOH पे कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डालेंगे तो बन जाएगा CO। समझ में आ गई बात, ठीक है। carbon मोनोऑक्साइड बनाने का तरीका, डिहाइड्रेशन और formic acid, clear. Next, CO neutral oxide है, ऐसे किसी से कोई रिएक्शन नहीं करता, ठीक है ना। न्यूट्रल होता है, कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, CO की कोई स्मेल नहीं होती, पर सफोकेशन होने लगता है, सफोकेटिंग होता है, पॉइजनस होता है। हीमोग्लोबिन को किसमें, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है ना। हीमोग्लोबिन को कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन में कन्वर्ट कर देता है। समझ में आ गई बात, क्लियर। नेक्स्ट बात करें किसकी, CO2 की। अच्छा ध्यान रखना, CO is green house gas, no, CO green house gas नहीं है, ध्यान रहे। CO2 अपन ने कई बार बनाया है। CO2 एक तो carbon को बर्न किया ही था अपन ने ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, CO2 limited में करेंगे CO। Carbonate CaCO3 में H+ डालेंगे, कौन सी गैस निकलेगी, CO2 gas निकलेगी। CaCO3 को हीट करेंगे तो भी कौन सी गैस निकलेगी, CO2 gas निकलेगी। फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करेंगे तो भी कौन सी गैस निकलेगी, CO2 gas निकलेगी। समझ में आ गई सबको बात, क्लियर। ये सब CO2 की सारी प्रॉपर्टी पढ़ रखी है, colourless, odourless, colourless, odourless, brisk effervescence, ठीक है ना, diamagnetic, non polar, insoluble in water, है ना, turns lime water, baryta water milky, does not react with acidified KMnO4, acidified dichromate। समझ में आ गई सबको बात, क्लियर। नेक्स्ट, अब इसके बाद में पॉइंट आते हैं अपने पास है allotropes of carbon. Allotropes of carbon पढ़ा चुका हूं मैं, चेक करना वीडियो, ठीक। सिलिकेट पढ़ा चुका हूं, सिलिकॉन पढ़ा चुका हूं, एल्यूमिनो सिलिकेट पढ़ा चुका हूं। समझ में आ गई बात। तो ये सारे टॉपिक जितने भी लिखे हुए हैं एनसीईआरटी के अंदर दोस्तों, वो सारे मैं कवर करा चुका हूँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से अपना ब्लॉक केमिस्ट्री भी पूरा कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करें, देखें, और जो लोग मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो ज्वाइन करें। कोर्सेज चल रहे हैं सुबह 11 बजे, शाम को 5 बजे, ठीक है ना। और जल्दी नए कोर्स लॉन्च होने वाले हैं बेटा, और इसलिए जो भी ज्वाइन करना चाहें जल्दी ज्वाइन कर सकते हैं।
नीट प्लस पे भी मैं क्लासेस लेके आने वाला हूँ, ठीक है ना, जल्दी शानदार वाला एक बैच लेके आने वाला हूँ, ठीक है। कुछ मेरी प्रोफाइल इस तरीके से मिलेगी आपको, देख रहे हैं आप बहुत सारे एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं वहाँ पे, मुझसे ही नहीं बहुत सारे एडुकेटर पढ़ने से मतलब आपकी जो रैंक है वो काफ़ी अच्छी बूस्ट हो जाएगी। आपको वहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलते हैं कि आप किसी से भी पढ़ सकते हो। सबसे बड़ी बात ये कोई रोक टोक नहीं है। इसके अलावा अनअकैडमी प्लस प्लस इसीलिए बोलते हैं दोस्तों क्योंकि extra quiz, test, doubt clearing session, live classes आपको देखने को मिलती है, पर्सनलाइज लर्निंग, ठीक है ना, समझ में आ गई बात। इसके अलावा समझे, ठीक है, आपको क्रैश कोर्स मिलते हैं दोस्तों, टेस्ट सीरीज मिलती है, टेस्ट सीरीज मिलती है। करना कुछ नहीं होता है आपको, अनअकैडमी की ऐप को इंस्टॉल करना होता है, अनअकैडमी की ऐप को इंस्टॉल करना होता है। इंस्टॉल करने के बाद में IIT JEE गोल सेलेक्ट करें, सेलेक्ट करने के बाद में कोड जरूर से यूज करें PMSLIVE। PMSLIVE code use करने का क्या फायदा, एक्स्ट्रा 10% का दोस्तों डिस्काउंट मिलता है, जिससे आपकी जो एक साल की फीस 30,000 रुपीज़ की थी वो हो जाती है मात्र 27,000 रुपीज़ की, और 2 साल की जो फीस 48,000 रुपीज़ की थी वो आपकी हो जाती है 43,200 रुपीज़ की। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान दें, कोड जब भी आप ज्वाइन करें कोड यूज़ करने का, और कोई डाउट हो फीडबैक हो तो जरूर से दें, और जल्दी मिलते हैं दोस्तों, है ना, ठीक है। Take care, take care, take care, good bye, ठीक है, गुड बाय नहीं बाय, ठीक है, thank you, thank you so much, bye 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 bye.